हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका मेरे चैनल पे। जैसा कि आज की अपडेट यही है कि 76 प्लस वाले जो भी हैं उनको अलाउ कर दिए जाएंगे, ओबीसी कैंडिडेट्स को अलाउ कर दिया जाएगा मेंस में। तो दोस्तों आप सबको बधाई हो ओबीसी कैंडिडेट को, मेल प्लस फीमेल जो भी जनरल कैटेगरी से ऊपर हैं उनको सबको अलाउ कर दिया जाएगा। तो दोस्तों काफ़ी लंबी सुनवाई चली थी, वाद विवाद काफ़ी हुआ था, काफ़ी तथ्य पेश किए गए थे, दोनों तरफ से तथ्य पेश किए गए थे, याचिकाकर्ताओं की तरफ से, आरपीएससी की तरफ से। पर फाइनल डिसीजन यही रहा है कि ओबीसी कैंडिडेट्स को अलाउ कर दिया जाएगा मेंस के लिए, जैसा कि 2016 में हुआ था। इसके अलावा एक अपडेट और देना चाहूँगा, जो कि मैंने पिछले वीडियो में आपको साफ साफ कहा था कि आप ये आशा ना रखें कि मेंस की डेट पोस्टपोन हो सकती है। मेंस जो होगी वो तय समय पर ही होगी, तेईस और चौबीस दिसंबर। इसलिए मैंने आपको पहले भी कहा था कि मैं ऐसी एडवाइस नहीं दे रहा हूँ कि मेंस डेट पोस्टपोन होगी। फिलहाल जो बचे हुए दो क्वेश्चन हैं उनसे रिलेटेड जो रेट है उस पर क्या निर्णय रहेगा वो मैं आपको बाद में बता दूंगा, जो भी जब भी समय आएगा उसका हियरिंग का जो भी मैं आपको बता दूंगा। पर फिलहाल के लिए यही है कि बताते हुए खुशी बहुत हो रही है कि आप सब लोगों को अलाउ कर दिया गया है, पर यह बताते हुए दुख भी हो रहा है मुझे कि समय नहीं है पढ़ने के लिए। सिलेबस काफ़ी बड़ा है और समय सिर्फ इतने से दिन बचे हुए हैं, बीस बाईस दिन आपके पास जो बचे हुए हैं, इसके अंदर आप ये कवर करिएगा। दोस्तों स्मार्ट स्टडी रखिएगा, स्ट्रेटेजी अपनी अच्छी रखिएगा और सिलेबस को अच्छी तरीके से पढ़िएगा कि किस तरीके से क्या-क्या टॉपिक आपको कवर करने हैं, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, उसके बारे में मैं आपको बाद में बता दूंगा। पर अभी फ़िलहाल के लिए आप एक बार अपना सिलेबस लेके बैठ जाइए और उसको ध्यान से पढ़िए कि क्या-क्या टॉपिक आपने पढ़ रखे हैं, क्या-क्या टॉपिक कवर करने बाकी है, जो जो टॉपिक कवर करने बाकी है उनको आप कवर करिए। समय बहुत कम है दोस्तों आपके पास, इसलिए फिर भी मैं आपको यही कह रहा हूँ कि अभी भी इस आशा में मत रहिएगा कि मेंस एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, निर्णय यही है कि आप सबको अलाउ कर दिया गया है, खुश हो जाइए मेंस एग्ज़ाम देने के लिए। मेंस एग्ज़ाम का अनुभव भी एक बहुत बड़ा अनुभव होता है। ठीक है दोस्तों, हर कोई इस अनुभव को नहीं पा सकता। तो दोस्तों आप सबकी मेहनत थी ये, और ये मेहनत ही रंग लाई है कि आपको ओबीसी कैंडिडेट्स को अलाउ किया गया है मेंस के लिए। हाँ, ये बात ज़रूर है कि आप आपके साथ सबके साथ धोखा हुआ है, आरपीएससी ने पता नहीं क्या तथ्य पेश किए वहाँ पे कि उसकी वजह से ये निर्णय लिया गया, परंतु फिलहाल यही अपडेट है कि 76 प्लस जो भी ओबीसी कैंडिडेट्स है उनको अलाउ कर दिया गया है। मेंस डेट पोस्टपोन नहीं होगी, मेंस डेट जो है उसके हिसाब से ही एग्ज़ाम होगा जो आरपीएससी ने दी हुई है। ठीक है दोस्तों, क्लियर कह रहा हूँ मैं, और आप क्लियर अपने दिमाग में ये बैठा लीजिए। अपने हिसाब से स्ट्रेटेजी अच्छी रखिएगा। All the best mains exam के लिए, सारे टॉपिक कवर कीजिएगा और अच्छे से मेंस एग्ज़ाम दीजिएगा। Thank you so much.